हेलो गाइस तो आज आप लोग को पता है क्या है?
इनका बर्थडे है।
क्या है? लग रहा है सैली मम्मी ने आप लोग को नहीं बताया कि आज कुछ है। तो सैली मम्मी आई हैं इरफान भैया के बुलाने पर हमारे घर। चलिए दिखाते हैं क्या करने के लिए आई हैं। सैली मम्मी ऊपर आ गई हैं और क्यों बुलाई हैं?
मेरा फ़ोन नीचे लेके।
यहाँ पे भैया कुछ बना रहे हैं।
ये सब पालक चाट।
इसका नाम है पालक चाट
अरे मिर्च चटनी चाहिए।
और made by big bro.
Happy birthday to you
T U कर रही है।
थोड़ा थोड़ा चलो मम्मी को खिलाओ।
दादा को नहीं बुलाई बेटा।
दादा दुकान पे है ना।
ओ।
फैज को किया फिर दुकान भेज दो।
हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छी होंगे। रात का अभी साढ़े दस हो चुका है और ये आने वाले हैं। तो जीसू गया है इनको ना बस स्टॉप से लेने के लिए और खाना भी बना चुके हैं क्योंकि सारा दिन वो कुछ खाए नहीं है। रास्ते में ना सिर्फ़ समोसा और छोला खाए थे। तो बनाए क्या है वो दिखाते। घर में सब्ज़ी भी नहीं था, आज तो मार्केट का दिन था तो ये तो नहीं थे। तो जीसू से ही ना परवल मंगाए हैं तो परवल आलू की सब्ज़ी बनाए दिखाते हैं। तो ये बनाए हैं परवल आलू की सब्ज़ी और साथ में रोटी बना रहे हैं और इधर भी रोटी बना चुके हैं। जिया ना कूलर में पानी भर रही है। तो अभी टाइम हो रहा है पौने सात। हाँ पूरा फ्लावर यहाँ का ना गिरता जा रहा है, देखिए। <laughs> पता नहीं, चक्कर आ रहा है। तो ये जा रहे हैं ऑफ़िस और सुबह उठते के साथ ना सबसे पहले तो शर्ट को आयरन किए कि कहीं ऐसा ना हो कि लाइट चला जाए, लेकिन ये कही है कि लाइट गया नहीं, शर्ट भी प्रेस हो गया और इनका ना वो ग्रीन वाला लेने आए। और ये ऑफ़िस चले जाए, फिर आएँगे तो पेड़ वेड़ में ना पानी डालेंगे। धूप बहुत तेज है ना।
तो नींद ना पूरी नहीं हुई है, जिसकी वजह से ना मुझे थोड़ा सा वीकनेस भी लग रही है, चक्कर वक्कर भी आ रहा है और सुबह का टाइम इतना भगदड़ हो जाता है ना तो ये सीढ़ी जो है सबसे ज़्यादा भारी काम हो जाता है, ऊपर चढ़ना, उतरना। तो इनका शर्ट आयरन करके दरवाजे पर ही टांग दिए थे, आयरन अभी गर्म है तो इसको यहीं पे छोड़ देते हैं, इनकी शर्ट भी सब कुछ यहीं पे रख देते हैं। उसके बाद ये ऑफिस चले गए हैं। अभी का जो टाइम है वो साढ़े दस ग्यारह के लगभग हो रहा है और जिया के लिए ना उबाले थे तीसी तो ये तीसी रात में ही फुला दिए थे और उसके बाद पानी में उबाल के और इसका जो रस है वो निकाल दिए। इसमें ना हम मेथी भी फुला दिए थे। मेथी बाल के लिए बहुत अच्छा होता है और तीसी भी बहुत अगर आप घर में ही अपने बालों में शाइनिंग और स्ट्रेट हल्का फुल्का करना चाहते हैं ना तो तीसी सबसे अच्छा है। इससे क्या होता है, जड़ें भी मजबूत होती है। तो जो पार्लर में जाके इंसान हज़ारों रुपए का कराता है ना, कैरेटीन कैरेटीन क्या बोलते हैं, वो आप घर में भी कर सकते हैं। और तीसी आप चाहे तो हफ्ते में एक दिन भी लगा सकते हैं और मेथी भी उसमें डाल दीजिएगा, मेरा अपना पर्सनल है। आप चाहें तो इसी जो पानी है ना, इसमें मेहंदी डाल सकते हैं, मेहंदी घोल के और उसके बाद लगा लीजिए। आपके जो ग्रे जो हेयर होंगे वो भी थोड़ा डार्क हो जाएँगे, आपकी जो बालों की जड़ें हैं वो मजबूत हो जाएंगी। ये सब चीज़ें ना लगाने में थोड़ा सा झंझट लगता है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो ये जो तीसी है ये कोई हम खरीदे नहीं थे, जब हम लोग पुराने वाले घर में ना वहाँ पे ला के रखे थे तो वही वाला लेकर आ गए। कुछ जिया को लगाएंगे, कुछ अपने भी लगाएंगे। तो थोड़ा बहुत हम अपने बाल में पहले ही लगा चुके थे। फिर यहाँ पे जिया को अच्छे से पूरे जड़ में और लगा के और हल्का फुल्का मसाज कर चुके। तो सिफा आई है, क्योंकि हम लोग इधर बाहर नहीं निकले थे और कल से ना सबको पता है कि मेरा थोड़ा सा मूड वो था ना, तो बच्चे भी आ जाते हैं। और यहाँ पे वो नमकीन खा रही थी तो जिया को भी खिला दी और मेरे भी मुँह में, क्योंकि हम लोग रोज़ा नहीं है, जिया का दवाई चला है, क्योंकि बार बार ना बताना पड़ता है कि फिर जो नए जुड़ते हैं उनको नहीं पता। तो जिया का दवा चल रही है और मेरा तो बीपी लो चल ही रहा है रो रो के, तो उस वजह से। तो यहाँ पे जिया के बाल में लगा चुके हैं और एक दो घंटा अभी जिया ऐसे ही बैठेगी, उसके बाद फिर जो नॉर्मल शैम्पू से चाहे नॉर्मल पानी से बस बाल वोल धो लीजिए।
नी हाओ सारंगे।
इंटरव्यू इंटरव्यू देना है।
तो उसके बाद ना यहाँ तीनों बच्चे ना जिद करने लगे ऊनो खेलने के लिए कि ऊनो खेल लीजिए, ऊनो खेल लीजिए। और घर में काम तो बहुत था, लेकिन सही बात बताए तो करने का कुछ मन ही नहीं कर रहा था। ऐसा लग रहा था ना कि कोई काम ही नहीं है। तो इन लोग जिद करने लगे तो हम भी थोड़ा देर बैठ गए कि चलो टाइम पास कर लेते, थोड़ा सा मूड अपने। देखिए ज़िंदगी तो चलनी ही चलनी है, चाहे दुख मुसीबत कितना भी रहता तो अपने आप को संभालना पड़ता है। तो अभी रात का साढ़े आठ हो रहा है और अभी हम शाम को नहाए थे क्योंकि मेरा ना सर में दर्द हो रहा था। इधर भी सर में ना काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा है। कल से परसों से नींद नहीं पूरी हुई है। कल रात में भी ये आए तो काफ़ी लेट में आ, सोए फिर सुबेरे पाँच ही बजे उठ गए थे। रीज़न ये था कि हमको इनका ना यूनिफॉर्म जो था वो आयरन ही नहीं किए थे। तो हमको ना टेंशन लगा हुआ था। और आज वॉशिंग मशीन ऑन किए थे लेकिन ना फिर उसके बाद जब सर दर्द होने लगा तो खंगाले नहीं और ना ही छत पे लेके गए थे डालने के लिए तो अभी खंगाल के और रखे हाँ बहुत। और दो बाल्टी है एक बाल्टी जिया लेकर आएगी। बेटा देखो ये तुम्हारा ये तौलिया।
बहुत भारी है ये बल्टी माँ।
तुम स्लीपर पहन के आ जाओ हम।
नहीं आप स्लीपर पहने आपके लिए चप्पल लाए
अरे तुम पहन लो। कह रही है कि बाल्टी भारी है। इसमें पानी भी है ना ड्रायर नहीं किया। <laughs> वापस जा रहे हैं। <laughs> जितना चढ़ रहे हैं उतना हम जीसू छत पर ही है। आराम से ना। कितना अंधेरा। आज लाइट नहीं है क्या?
नहीं।
हाँ इन्वर्टर से चल रहा है सब।
हम्म।
तो लाइट नहीं है ना, इस वजह से इतना अंधेरा अंधेरा सा लग रहा है। वैसे तो इन्वर्टर है, लेकिन इन्वर्टर का जो लाइट है ना, हम लोग सब जगह का नहीं जला रहे हैं। जहाँ पे ज़रूरत है वहीं पे जला रहे हैं, क्योंकि सारा दिन ना अब है कि गर्मी आ गई ना तो गर्मी में लाइट की प्रॉब्लम होती रहती है तो इन्वर्टर ज़्यादा लोड नहीं ले पाता है, कूलर, पंखा सभी कुछ चलता है। तो ये है नेक्स्ट डे की क्लिप और ये जो मेरा वीडियो है, ये दो तीन दिन का है, जैसा कि आप लोग को पता ही है कि दो तीन दिन से मेरा कोई भी ब्लॉग नहीं आ रहा है। देखिए अभी मैं थोड़ा परेशान चल रही हूँ, आप लोग भी जान रहे हैं। तो आ, मेरा ऐसा हो जा रहा है कि मैं ना बस वीडियो की एडिटिंग ही नहीं कर पा रही हूँ। अभी यहाँ पे हैं, अभी कल कहीं और होंगे, तो इसी वीडियो में आपको मैं सारा क्लियर करूँगी कि मैं कहाँ निकल गई, क्या है। देखिए ये जो टाइम है ना, ये थोड़ा सा मुश्किल वाला है। तो सारे पेड़ वेड़ में पानी भी डाल चुके हैं, डस्ट भी धो लिए हैं। हम सोचे कि बैठे ही थे और धूप नहीं थी ना, तो हम सोचे कि चलो बैठे बैठे डस्टबिन धो लेते हैं। और अभी ना हल्का हल्का सूखा नहीं है, बस हल्का सा ही, बाकी हल्का सा उसमें नमी है, जैसे बेल्ट वेल्ट में थोड़ा गीला है, तो हम सोचे आधा घंटा और धूप में छोड़ देते हैं, धूप तेज है तो सूख जाएगा, फिर आधे घंटे बाद ना फिर आके उतार लेंगे। तो चलिए चलते हैं नीचे और काम स्टार्ट करते हैं। कल तो कोई ब्लॉग भी नहीं शूट किए थे, ज़्यादा नहीं बनाए थे। ये रूटीन जब थोड़ा सा वो हो जाता है ना, तो फिर मन नहीं करता है कोई काम करने का।
तो आधे घंटे के बाद ना गए थे छत पे और सब कुछ उतार उतार के ला के रख चुके हैं। और यहाँ पे जीसू और फैज दोनों लोग बैठ के ना उनो खेल रहे हैं। बच्चों का सबका छुट्टी हो गया है तो इसीलिए उन लोग का मन इसी सब में लग रहा है। उसके बाद अभी शाम का टाइम है, मेरे ख्याल से साढ़े सात पौने आठ के लगभग हो रहा है और हम लोग यहाँ पे बैन खड़े हुए आधा घंटा से ज़्यादा ही हो गया, कोई बस नहीं आ रही है और हम और जिया दोनों लोग निकल रहे हैं। खाला से मिलने के लिए पापा जा रहे थे लेने के लिए मम्मी को, मम्मी वहीं इलाहाबाद में ही थी ना। तो उनको लेने के लिए जा रहे थे और वहाँ खालू का जो फातिहा होते वाला था, सब कुछ हो गया, हम तो जा भी नहीं पाए। तो पापा हमसे बोले कि बेटा हम जा रहे हैं तो चलना है तो चल के मिल आओ। और मेरा भी बहुत मन था कि सुने थे कि खाला बहुत ज़्यादा रो रही है, सभी लोग हैं, अब ऐसा चीज़ है कि कोई कुछ भी नहीं कर सकता सिवाय उनको हिम्मत देने की। और जब कभी भी ऐसा कुछ मौका मिले, मेरा अपना पर्सनल है कि जब भी मौका मिले ना तो इंसान को मिल उल लीजिए, कल को क्या कुछ नहीं कोई जानता है। और ऐसे वक्त में ना अपनों का सपोर्ट होना, अपनों से मिलना ही बहुत सुकून दे देता है, ये चीज़ कहेंगे। तो मेरा मन था तो बस हम लोग निकल चुके हैं इलाहाबाद के लिए। और हम लोग भोर में ना चार बजे के लगभग निकले थे कि ठंडे ठंडे हम लोग वहाँ पे पहुँच जाएंगे और ज़्यादा देर रुकेंगे नहीं, एक दो घंटा रुकेंगे, उसके बाद फिर मम्मी को लेके फिर से रिटर्न हो जाएंगे। और यही चीज़ जो होता है ना कि सफ़र पे तुरंत जाइए फिर तुरंत आइए तो थकावट बहुत भयंकर वाली हो जाती है। और आप लोग को इधर का व्यू भी दिखा रहे थे कि कितना खूबसूरत है वाकई। और बरसात के टाइम तो आपको उधर और भी अच्छा लगेगा। और जिया ना सो रही है, हम लोग जब जा रहे थे तो जाते टाइम भी लगातार जिया ना सोते सोते गई, क्योंकि थकावट इसकी भी है, क्योंकि इधर जब हुआ तो हम लखनऊ चले गए थे तब भी जिया पूरा संभाली थी, फिर अप डाउन। तो इधर पता नहीं क्यों ऐसा वक्त ऐसा चल रहा है ना कि हम लोग जैसे कि जो नॉर्मल जो है ना रूटीन वो नहीं फॉलो कर पा रहे हैं, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ऐसा लगा ही है। बहुत जल्दी कोशिश करेंगे कि हर चीज़ से क्लियर होके और मेरा जो ब्लॉग है वो रेगुलर जाए। यहाँ पे भयंकर वाला जाम लगा था। तो अभी टाइम हो रहा है, कितना बज रहा है? <laughs> रुकिए, सवा सात हो रहा है और अब हम लोग रुके हैं चाय पीने के लिए, तो चाय पी लेते हैं फिर उसके बाद निकलते हैं। तो जिया गई है उतर के ना चाय लाने के लिए, और हम बोले थोड़ा सा टहल भी लो तो पैर और सीधा हो जाएगा, उसके बाद फिर तो चलना ही है सफ़र पे। और आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करेंगे। I hope कि आप लोग को अच्छा लगा होगा और कोशिश करेंगे कि नॉर्मल रूटीन रोज़ ब्लॉग आ जाए। फिर मिलेंगे, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।